Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Access की और Microsoft Access का 2019 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ मैं आज हम बात करेंगे many to many relationship की, many to many relationship क्या होती है ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं कि student table मैंने बनाया है और यह table में student id है, student का name है और यहाँ पर एक field और रख्यों यह teacher id, यह foreign की है पर student id को primary की बनाया गया, और teacher id देख सकते हैं, यहाँ teacher id को primary की बनाया गया है तो यह दो tables आपको दिख गई है, अब यहाँ पर एक junction table मैंने बनाया है junction table का क्या मतलब है, कि इसमें मैंने एक id field डाली है और यह field जो है मैंने रखा है primary की, और इन दोनों को ही, यहाँ teacher id को और student id को बना दिया है, हमने foreign की, ठीक है अब problem यह है कि जब हम इसका relationship create कराते हैं, like यहाँ पर आए तो यह देखिए, यह relationship जो है, आप इडिट relationship करता हूँ, तो यह देखिए, यहाँ पर आपको दिखता है one to many relationship, ठीक है, अब यहाँ many to many relationship हुआ कैसे, यहाँ पर भी आते हैं और right click करते हैं, edit करते हैं इसको, तो यहाँ पर one to many देख रहा है, लेकिन यह many to many क्या हुआ, इसका क्या मतलब है देखिए, दिखेगा तो वो one to many ही, लेकिन यह है many to many relationship, अब इसका क्या मतलब है, आइए, चलिए समझते हैं तो यहाँ पर जैसे junction table पर आता हूँ, तो यह देख सकते हैं, यहाँ पर दोनों को मैंने foreign की बनाया था, आप इसका फायदा देखिए यह Hina है ना, यहाँ पर click करता हूँ, तो देखिए Hina को teacher ID 101 और 102, दो लोग पढ़ा रहे हैं, ठीक है दोनों लोग पढ़ा रहे हैं, अब देखिएगा, यह Rubina है, तो Rubina को 101 वाले भी पढ़ा रहे हैं, यानि कि दो student को एक teacher पढ़ा रहा है, यानि यह हो गई one to many relationship, आचाहिए यहाँ पर नगमा पर आते हैं, तो यह 101 ID वाले teacher ही नगमा को भी पढ़ा रहे हैं, तो इसे बोलते हैं, many to many relationship, ठीक है, I hope के बाद समझ में आ गई होगी, अगर वडियो अच्छे लगए तो इसे share करें, thank you for watching this video, एक बार फिर से देखिए इसको, यहाँ पर आप देख सकते हैं, student ID 1 है, ठीक है, और student ID 1 वाले student को teacher ID 101 वाले भी पढ़ा रहे हैं, 102 वाले भी पढ़ा रहे हैं, अब यहाँ पर देखिए, फिर आता हूँ नीचे, तो यहाँ पर देखिए, student ID 4 वाले student को भी teacher ID 101 वाले पढ़ा रहे हैं, तो यहनि कि 101 वाले दो तीन student को पढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो यह हो गई many to many, अच्छा many to many कैसे हैं, चलिए समझ में आता है कि 101 वाले इनको भी पूजा को भी पढ़ा रहा है, ठीक है, और पढ़ा रहा है पूजा को भी, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं, यह नीचे पूजा नाम दिया हुआ है, ठीक है, अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर, चो कि रिकॉर्ड एंटर नहीं किया, तो यहाँ पर देख झाल झाल